इस विडियो में दी हुई जानकारी internet से ली गई है, हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। फिब्रिस्पा एक्स टेबलेट का उपयोग irritable bowel syndrome यानि की लक्षणों में पेट में दर्ड, एंठन, सूजन और दस्तिया, कब्ज शामिल हैं के इलाज के लिए किया जाता है। यह पेट दर्ड और एंठन को दूर करने के लिए अचानक मानस्पेशियों में एंठन को रोकता है। यह पेट की परेशानी को कम करने के लिए गैस के आसान मार को भी बढ़ावा देता है। Fibrospa X Tablet बिना भूजन के खुराक और अवधी में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रती कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुश प्रभाव ठकान, भ्रम, शरीर की असायमित गती, त्वचा पर लाल चिकते और गंदी बोली हैं। इन में से अधिकान शस्थाई हैं और आम तोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इन में से किसी भी दुश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह चक्कर आना और नींद का कारण भी बन सकता है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं। तब तक जैसे फाइबर युकताहार लेना, ऐसे खाते पदार्थों से परहेज करना जो आपके लक्षनों को ट्रिगर करते हैं। तरल पदार्थ का सेवन बढ़ाना और नियमित व्यायाम आपको बहतर परिनाम प्राप्त करने में मदद कर सकते हैं। इसे लेने से पहले आपको देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।